टी आई गोली कांड में इतने खुलाते आप सुनकर चौंप जाएंगे टी आई पर गोली चलाने का अरूपी SI, RB सिंग भेजा गया जेल पिछले दिन गुरुवार की दुपार रीवा के सिविल लाइन थाने के अंदर टी आई के चैंबर में TI को SI ने गोली मार दी गोली उनके 22 सिने के उपर लगी थी TI को गंभीर हालत में पास के ही एक नर्सिंग होड में एडमिट कराया गया था जहां देर रात होपाल और जबल पूरते आई डाक्टरों की टीम ने ऑपरेशन करके उनके सीने में जो गोली लगी थी उसको निकाला था फिलहाल TI की हालत बहतर बताई जा रही है वो पूरी तरीके से ठीक खत्री के पाहर है गोली उनके सीने के उपर कालरवोन के नीचे लगी थी SI पर कई गंभीर मामलों के खुलासे हुए हैं उसमें से सबसे बड़ा खुलासा यह है कि उन पर 74 मामलों में विभागी जाच चल रही जियां 74 मामलों में विभागी जाच SI आरबी सिंग पर 69 मामले जो की साधारण थे उसके अलावा 5 गंभीर मामलों में उनके खिलाब जाच चल रही थी जो की काफी गंभीर बात है कुल मिलाकर 74 मामलों में जाच चल रही जाच का इतना बड़ा आखड़ा 25 साल की नौकरी में यह माना जा सकता है आप द्वैमंदाजा लगा सकते हैं कि आरबी सिंग किस तरीके से उनकी प्रवत्ती होगी किस तरीके से उन पर इस तरीके से मामले दर्ज हुए होगी साथ ही एक बड़ा खुलाता आरबी सिंग को लेकर और भी हुआ है उनके पास से एक नहीं दो सरकारी रिवालवर बरामत हुए हैं जो कि जाज का विसे हैं जिसके बारे में रीवा डियाई जी मितलेश शुखला ने साब तोर से कहा है उनके पास से दो सरकारी रिवालवर बरामत हुए हम जाज करेंगे उनके पास से दोने रिवालवर ने कहां आईं कब उनको मिली थी घटना के काफी वक्त बीटने के बाद जिस तरीके से आरबी सिंग के मामले में नए खुला से आ रहे हैं उसको देखकर सहजी अंदाजा लगाया जा सकता है पुलिस मैंकेमे में क्या कुछ चल रहा था ये राज तब खुला जब SI ने TI को गोली मारी उसके बाद जब उन्होंने आत्म समर्पड किया अपनी रिवालवर जिम्मेदारों को दी तब पता चला उनके पास एक नहीं दो-दो सरकारी रिवालवर थी फिलाल रिवा डियाईजी मितलेश शुकला ने SI को नौकरी से बरखास कर दिया है जिस तरीके से उन्होंने TI के उपर प्राण घा तक हम लाग दिया टियाई के चैंबर में ही हितेन नात्मिश्रा को जिस परीके समय गोली मारिती उसके चलते उनको सेवा से परखास कर दिया दिया फिलहाल एक बड़ी खबर और निकल कर आई है आरबी सिंग को आज देर साम रीवा के जिला नयायले में पेश किया पुलिस में जहां से उनको जेल भीज दिया गया टी आई पर हमला करने वाले एसाई पर 307 के तहट पुलिस ने मामला दर्ज करते हुए जेल भीज दिया है उसके अलावा आरबी सिंग पर एक बड़ा खुलाता है ये भी हुआ है आरबी सिंग कुछ दिल पहले तक विधान तबा अध्यक्ष की वी आई पी दूटी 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 ये लगबग दो मां पुरानी बाद फिलाल उसके पहले साल बर से जादा समय तक उन्होंने विभागी जाच चल रही है उनको रीवा के सिविल लाइन थाने में पदस्थ करना ये भी एक जाच का विपाए हो सकता है साथी विधान तबा अध्यक्ष की वी आई पी डूटी में उनको लगाना ये भी काफी गंभीर बात मानी जा सकती है फिलाल राहत की बात ये है कि वो उनको रीवा के सेंट्रल जेल भेज दिया गया है आज नया एले में पेश करने के पाद है पूरे मामले को लेकर हमने डियाई जी रीवा मितलेश शुक्ला से बात की आईए आपको सुनाते हैं उनका क्या कुछ कहना था कल दिनां सत्ताई साथ को थाना सिविल लाइं टी आई इतेन सर्मा के उपर सब इंस्पेक्टर विया शिंग द्वारा सर्विस रिवालवर से आईर किया गया जो कि उनके बायकंदे में थोड़ा नीचे लगा इस घटना के उपर विया शिंग के उपर आरोपी विया साथ ही उनके द्वारा किये गए इस कर्फ्र को देखते हुए साथ ही इनके पूर का जो कंडेक्ट है उसको देखने के उपरां इनके खिलाब रात्मिज्याच्वी और इनने दर्तकाल प्रभाव से सेवा सेवा अर्थास्त कर दिया गया है इसके सम्मन्द में एक अधिकारी के पास दो रिवालवा कैसे ही उसके लिए प्रतक से जाथ करा जाए है तो इसके इसके इनको ठाने कैसे अधाने में पदस्थापना पुले सदिक्चा के द्वारा की जाती है वह कैसे वहाँ पर थे यह भी देखा जाएगा कब से थे कहां थे बहले क्या क्या था आप जो कह रहे हैं के 74 मामले हैं इसके उपर मामले तो नहीं है 74 यसा में पता है 71 बार इनको इनकी गल्तियों के उपर इनके अधिकारी ने द्वारा दंडित किया गया है